घिलो फ्रेंज, इजी टू कुक में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं प्रॉंस की रेसिपी। ये मसालेदा स्पाइसी प्रॉंस की रेसिपी है। जो बनाना आसान है और खाने में तो बहुती ज्यादा स्वादिश्ट है। इसके टेस्ट के बारे में तो आप मती पूछे तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इसके लिए इंग्रीडियन्स यहाँ पर मैंने इस्तेमाल किया है लगभग 300 ग्राम प्राउन जिसे हमने साफ करके इस तरह से रखा हुआ है इसके साथ ही हम ले रहे हैं दो टेबल स्पून जिंजर गालिक पेस, थोड़े से खड़े मसाले, करी पत्ता, एक चौप्ट किया हुआ टमाटर, हरी मिर्ची और एक चौप्ट किया हुआ प्याज मसाले में हम ले रहे हैं नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ज पाउडर, धनिया पाउडर और ये गरम मसाला पाउडर पहले हम प्रॉंज को मैरिनेट करते हैं इसके लिए आप डाल दे स्वादा नुचान नमक, हल्दी पाउडर और ये लाल मिर्ज पाउडर अब सारे इंग्रीडियन्स को प्रॉन में अच्छी तरह से मिला लें ये देखे इस तरह से इंग्रीडियन्स प्रॉन में मिलाने के बाद आप इस मारिनेशन को छोड़ दे लगबग आदे घंडे के लिए तो चलिए इसी बीच हम बना लेते हैं हमारा मसाला तो एक कड़ाई में आप डालें लगबग तीन चमश तेल मैंने यहां पर मस्टर्ड ओयल यानि की सरसों की तेल का इस्तिमाल किया है आप किसी भी कुकिंग ओयल का इस्तिमाल कर सकते हैं जब तीर गरम हो जाए तो इसमें आप डाल देए खड़े मसाले जैसे की लॉंग डालचीनी और इलाइची इसके साथ हम इसमें डाल देंगे यह हरी मिर्ची और अब इसमें आप डाल दें एक चॉप्ट किया हुआ प्यास यह देखिए अब सारे इंग्रीडियंट्स को अब हलका सा फ्राइ कर लें आप प्यास को तब तक फ्राइ करें जब तक यह थोड़ा सा सॉफ्ट नहों जाए यह देखिए प्यास यहां पे सॉफ्ट हो गया है इसका कलब भी चींज हो गया है तो अब इसमें हम डालेंगे दो चमच जिंजर गालिक पेस्ट यह पेस्ट को भी अब आगी इंग्रीडियंट्स के साथ में ला ले और मसाले को हमें अच्छी तरह से भूनना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए अब इसमें आप डाल दे स्वादा नुसा नमक हल्दी पाउडर लाल मिर्श पाउडर मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्श पाउडर का इस्तिमाल किया हुआ है इसे इसका कलर बहुत ही जादा अच्छा था है और जादा तीखा भी नहीं बनता है अब इसमें आप डाल दे यह जो धन्या पाउड़र अब सारे इंगरीडियन्स को अच्छी तरह से मिला लें यह देखिये अगर मसाला बहुत जादा सुखा लग रहा है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल दे हैं ताकि सारी ingredients अच्छी तरह से मिल जाए आप अभी से देख सकते हैं कि मसाले का कलर कितना अच्छा आया है यह देखिए अब मसाले को हमें भूनना है यहां पर आप देख सकते हैं कि मसाला तेल छोड रही है तो अब इसमें हम डाल देंगे यह टमाटर टमाटर को भी आप पकाए जब तक कि यह सॉफ्ट ना हो जाए यह देखिए टमाटर को भी बाकी ingredients के साथ आप मिला लें इस तरह से अब इसमें डाल देए करी पत्ता करी पत्ता से इसका टेस्ट बहुत सादा अच्छा आता है तो ऐसा unique flavor आता है करी पत्ता से तो करी पत्ते का इस्तेमाल आप definitely करें चलिए देखते हैं टमाटर सॉफ्ट हो गया या नहीं थोड़ से चेक कर लेते हैं इसे आप धक की ही पकाए ताकि टमाटर थोड़ जल्दी सॉफ्ट हो जाए तो यह देखिए मसाले से पानी भी निकल रहा है अब टमाटर पानी छोड़ती है अब इसे हम चेक करते हैं एक बार मिला ले इसे इस तरह से यह देखिए टमाटर भी अब सॉफ्ट हो चुका है तो अब इसमें हम डालेंगे हमारा मैरिनेटेड किया हुआ प्रॉंस यह देखिए मैरिनेशन काफी अच्छा है प्रॉंस को हमने इसमें डाल दिया है मसाले के साथ अब सारे इंड्रीडियंट्स को अब अच्छी तरह से मिला ले ये देखिए इस तरह से आपको मिलाना है अब इसे आप ढग के लगभग 10 से 15 मिनिट तक पकाएं जब तक की प्रॉंस अच्छी तरह से पक ना जाए बीश-बीश में आप इसे मिलाते रहे ये देखिए इस तरह से चेक भी कर लें कि प्रॉंस को खो रहा है या नहीं करके अगर आपको यहाँ पर जरूरत है तो आप थोड़े से पानी का इस्तिमाह कर सकते हैं अगर मसाला बहुत सादा ड्राय हो रहा है और गडाई के साथ चिपक रहा है तो बस एक और बार हम इसे मिला लेते हैं अच्छी तरह से ये प्रॉंस अब बनने लगा है आखिर में हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर ये देखें गरम मसाला डालने के बाद आपको इसे और कुक नहीं करना है बस एक बार आप इसे अच्छी तरह से मिला ले और इसे ढखके आप दो मिनिट तक छोड़ दे गैस का फ्लेम भी आप आप आफ कर ले तो तयार हो गई है आपकी यमी प्रॉंस की रेसिपी के साथ as a side dish भी ले सकते हैं तो अगर आज आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें बेल बटन जो चैनल पे है उसे आप प्रेस करें इससे आपको मेरे हर नए रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी हमारे चैनल को देखने के लिए